हेलो फ्रेंड्स, आशा करता हूँ कि आप लोग का जो इम्पोर्टेंट टाइम है वो मेरे को देंगे और आप लोग समझेंगे कि हम लोग का जो हार्ट का जो फंक्शन है वो कैसे काम करता है और इसमें जो स्ट्रोक होता है, किस किस तरह के जो स्ट्रोक होता है, जो मेजर स्ट्रोक और जो माइनर स्ट्रोक, हार्ट में जो पेसमेकर लगा हुआ रहता है, हार्ट में जो बाईपास सर्जरी होता है, हार्ट में जो एंजियोग्राम होता है, coronary angiogram, और cath lab में जो CAG किया जाता है, वो सारा चीज़ हम इसमें एक डायग्राम ड्रॉ किया है जो आप लोग देख सकते हो। और इसमें हम डिटेल्स इसको एक एक करके पार्ट बाय पार्ट हम बात करने की कोशिश करेंगे। तो पहले हम ये जो डायग्राम है इसका थोड़ा बेसिक आप लोग को समझा देते हैं कि देखिए ये जो डायग्राम है ये बेसिकली हम लोग का जो हार्ट में जो ब्लड सप्लाई होता है इसका एक पार्ट है, ठीक है। आ, क्या होता है, बॉडी में जो ब्लड सप्लाई होता है हार्ट से स्टार्ट होता है। अभी ये हार्ट पूरा बॉडी में सप्लाई, ब्लड सप्लाई करने से पहले हार्ट खुद अपने लिए ब्लड सप्लाई करता है। क्यों सप्लाई करता है? हार्ट भी एक टिश्यू है, हार्ट को भी ज़िंदा रहना पड़ता है, ठीक ना। इसलिए हार्ट में जो ब्लड सप्लाई होता है ये बेसल से, ये जितना सारा बेसल मैंने डायग्राम किया है, ड्रॉ किया है, ये सारा बेसल से पूरा हार्ट में सप्लाई होता है, ठीक है। तो ये ब्लड सप्लाई जब होता है तो हार्ट में न्यूट्रिशन, ऑक्सीजन सब कुछ मिलता है और हार्ट जिंदा रहता है। हार्ट का मसल्स, हार्ट का जो सेल्स है ये सब जिंदा रहता है, ठीक है। अभी देखिए ये जो ये जो कलर का है जो ये हार्ट का आउटर बाउंड्री मैंने ड्रॉ किया है और बेसिकली ये जो वेसल्स है, थ्री मेजर वेसल्स जो RCA है, जो राइट कोरोनरी माना जाता है, और left main coronary artery L M C A, और इसमें सा, सामने जाके ये दो तरफ ब्रांच हुआ है, मेनली दो ब्रांच, जैसे lad और lcx। lad मतलब यानी लेफ्ट एंटीरियर डिसेंडिंग और lcx मतलब लेफ्ट सर्कमफ्लेक्स आर्टरी, ठीक है। अभी देखिए ये जो ये जो लेफ्ट मेन coronary artery से दो ब्रांच हुआ है, ये दो ब्रांच से बहुत तरह का की छोटा छोटा ब्रांच होता है। हार्ट का जो आर्टरी है इसमें जो कोई फिक्स्ड आर्टरी नहीं रहता है। बॉडी में अलग जो आर्टरी होता है उसमें क्या होता है, कभी-कभी फिक्स्ड आर्टरी रहता है, लेकिन इसमें ऐसा नहीं है कि ये जो डी वन डी टू यानी diagonal diagonal one diagonal two ये दो आर्टरी है, ऐसा नहीं है। इसमें और भी बहुत तरह का की आर्टरी रहता है। अभी ये जो ओ एम है ऑप्टूस मार्जिनल, ये भी दो तीन चार रह सकता है। ये जो दो आर्टरी है इसका बीच में भी और एक है इंटरमीडिएट आर्टरी रह सकता है, ठीक है। तो ये बेसिक मैंने एक डायग्राम किया है जिससे हम समझा रहे हैं, जैसे कि जो ब्लैक डॉट है, ये ब्लैक डॉट है, ये कुछ एबनॉर्मेलिटी है जो मैं समझाने वाला हूँ आप लोग को। तो आज का मैं इस वीडियो में आप लोग को क्या समझाता है कि देखिए हार्ट में जो स्ट्रोक होता है, हम लोग जो स्ट्रोक समझाते हैं कि हार्ट में स्ट्रोक हुआ है, इसका मतलब ये नहीं कि सिर्फ जो ब्लड वेसल्स है इसमें स्ट्रोक हुआ है, ऐसा नहीं है, ठीक है। हार्ट में इलेक्ट्रिक सप्लाई भी होता है जिसमें ऐसे नोड और एवी नोड रहता है जो इलेक्ट्रिक प्रोड्यूस करता है, जिसके कारण हार्ट पंप करता है, ठीक है ना। हार्ट पंप करने का कारण ये नहीं है, ब्लड वेसल नहीं है, इसका कारण है जो इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस होता है ऐसे नोड एबी नोड, ये अलग चीज़ है और ये आर्टरी से सिर्फ ब्लड सप्लाई होता है, ठीक है। अभी देखिए ये आर्टरी में जो ब्लॉकेज होता है, ये सपोज यहाँ पर कुछ ब्लॉकेज हुआ है, ठीक है। ये अगर ये RCA artery main starting में अगर कुछ ब्लॉकेज हुआ है तो इस ब्लॉकेज के कारण हार्ट में कुछ मेजर स्ट्रोक हो सकता है। क्यों? क्योंकि यहाँ से जो ब्लड, ये एक पाइप है ना, तो यहाँ से जो ब्लड सप्लाई एओर्टा से, ये एओर्टा है मेन मेन आर्टरी है जो हार्ट से निकलते हुए जाता है यहाँ से, तो ये मेन आर्टरी से जो ब्लड यहाँ से राइट coronary artery इस तरफ हार्ट का इस पर्सन में ये आर्टरी सप्लाई देता है। अब यहाँ पर जब कोई भी ऑब्स्ट्रक्शन यानी ब्लड जाने में ऑब्स्ट्रक्शन करता है, तब जाके ये हार्ट का ये साइड में ब्लड सप्लाई नहीं होता है। तो क्या होता है, ये साइड में सेल धीरे धीरे डेथ होना स्टार्ट होता है। तो सेल डेथ हो रहा है यानी हार्ट काम करना बंद कर रहा है, ठीक है ना। ये ये जो स्ट्रोक, ये जो ये जो यहाँ पर स्ट्रोक होता है ये कुछ भी कारण से हो सकता है, हाइपरटेंशन से हो सकता है, ठीक है ना। फैट, ज़्यादा फैटी खाना खाने से यहाँ पर ज़्यादा फैट धीरे धीरे जमते जमा मतलब स्टोर हो सकता है, यहाँ पर फैट का जो परसेंटेज है वो ज़्यादा होने से हो सकता है। यहाँ से कैल्सिफिकेशन हो सकता है, यानी यहाँ पर जो स्टोन है, हार्ड स्टोन स्टोन की तरह कुछ कैल्सिफिकेशन इधर डॉट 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 बन के ये एक बड़ा कैल्सिफिकेशन हो गया और ब्लड का जो फ्लो है ये होने में इधर ऑब्स्ट्रक्शन दिया, ये इसके कारण भी हो सकता है। अभी ये जो यहाँ पर अगर स्ट्रोक हो तो ये ब्लड का कारण में ब्लड जो सप्लाई है यहाँ से यहाँ तक नहीं जा रहा है, इसके कारण स्ट्रोक होता है। तो हम लोग को ये सीवियर है और ये बहुत एक्यूट स्ट्रोक होता है, साथ साथ क्योंकि ये स्टार्टिंग में है, बड़ा रीजन में है, इसलिए ये स्ट्रोक बहुत खतरा हो सकता है, पेशेंट डेथ होने का चांस ज़्यादा रहता है। अभी देखिए डिस्टल पार्ट है, डिस्टल पार्ट में मैंने थोड़ा सा एक ड्रॉ किया है जहाँ पर होने से पेशेंट का इतना दिक्कत नहीं होता है। जैसे डी वन डी टू यहाँ पर भी हो सकता है, यहाँ पर भी हो सकता है, यहाँ पर भी हो सकता है। इधर अगर हो जाए तो ये इतना दिक्कत होने का कोई ज़रूरत नहीं है। यहाँ से थोड़ा थोड़ा पेन होगा, सांस लेने में दिक्कत होगा, पेशेंट कभी कभी अंदर दे सकता है, इसलिए पेशेंट को फर्दर अगर साथ साथ ट्रीटमेंट मिल जाए तो पेशेंट ठीक हो सकता है, ठीक है ना। तो ये ये मैंने जस्ट बेसिक आज मैंने ड्रॉ किया, मैंने आप लोग को डिस्कशन किया है। तो इसके कारण बाद में जो बाईपास है यहाँ से लेकर यहाँ पर कैसे बाईपास ग्राफ्टिंग करता है, ये सारा चीज़ हम डिस्कशन करेंगे और पेसमेकर को लेकर भी डिस्कशन करेंगे। लेकिन आज के लिए इतना ही है। आप लोग को जो कोरोनरी एंजियो क्या है और CAG को और कोरोनरी एंजियो में डिफरेंस क्या है ये भी मैं हम लोग को समझाएंगे आप लोगों को। अभी फ़िलहाल इतना है। आप लोग को अच्छा लगे तो नॉलेज के लिए और ज़रूरत के लिए, मेडिकल ट्रीटमेंट के लिए, डायग्नोसिस के लिए कुछ भी सवाल पूछ सकते हैं। मेरा फ़ोन नंबर भी है, ठीक है ना। Thank you so much. Subscribe कीजिए और लाइक कीजिए, तब जाके मेरे को बहुत मोटिवेशन मिलता है। Thank you so much.